हे गाइस, जय हिंद। स्वागत है आपका Agri Mantra यूट्यूब चैनल पर और मैं हूं आपका दोस्त संजय विश्वकर्मा। इस वीडियो में हम बात करेंगे बिग एग्रीकल्चर जॉब्स के बारे में, जो कि IARI में आई हुई है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वैकेंसी रहने वाली है। सारा कुछ डिटेल हम जानने वाले हैं इस वीडियो में कि टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी क्या है, इसके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, एज लिमिट क्या रहने वाली है, सैलरी क्या रहने वाली है और आवेदन करने की लास्ट डेट क्या है। सब कुछ इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप जानने वाले हैं। आपको केवल इस वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहना है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है IARI का, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान। और यहाँ पर जो है IARI में अलग-अलग पोस्ट आई हुई हैं। पोस्ट का नाम है असिस्टेंट। इसकी जो नंबर ऑफ वैकेंसी है वो 71 है। इसके अलावा बात करेंगे टोटल कैटेगरी के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूशन, तो 44 है अनरिजर्व की, ओबीसी की 16, ईडब्ल्यूएस की 3, एससी की 7, एसटी की 1। तो कुल मिला के 71 वैकेंसी जो है वो असिस्टेंट पोस्ट के नाम से आई हुई है ICAR के हेडक्वार्टर्स के लिए। ठीक है, तो इसके लिए जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मांगा गया है उसमें Graduation मांगी गई है। ठीक है, मिनिमम Graduation योग्यता यहाँ पर होना चाहिए। और एज लिमिट की बात करेंगे तो मिनिमम 20 साल और मैक्सिमम 30 साल। और ये जो क्राइटेरिया रखा गया है एज का, ये 1/6/2022 के हिसाब से रखा गया है। एज में रिलैक्सेशन भी है as per government of India rules. Pay scale की बात करें तो चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये बेसिक पे स्केल है यहाँ पर, प्लस अलाउंसेज ये अलग से रहेगा। और लेवल सेवन, सेवेंथ CPC के हिसाब से ये पे स्केल रहने वाला है। तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स के लिए। नंबर ऑफ वैकेंसी भी काफ़ी अच्छी है ICAR हेडक्वार्टर्स के लिए 71। और यहाँ पर आप वैकेंसी का डिस्ट्रीब्यूशन देख सकते हैं। तो ये हो गया असिस्टेंट पोस्ट ICAR हेडक्वार्टर के लिए। दूसरा भी पोस्ट का नाम असिस्टेंट ही है और ये ICAR इंस्टीट्यूट्स के लिए है। ये नंबर ऑफ वैकेंसी है 391। काफ़ी अच्छी संख्या में ये वैकेंसी को रिलीज़ किया गया है। अनरिजर्व की 235 वैकेंसी है, ओबीसी की 79, ईडब्ल्यूएस की 23, एससी की 41, एसटी की 13 और दिव्यांगजन यानी कि पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट्स की 5 यहाँ पर वैकेंसी है। कुल मिलाकर 391 ये और 71 जो है ICAR हेडक्वार्टर्स की, तो 462 यानी कि 460 प्लस वैकेंसी यहाँ पर आई हुई है, जो कि काफ़ी अच्छी संख्या में और काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आई है एग्रीकल्चर स्टूडेंट्स के लिए। बात करेंगे ICAR इंस्टीट्यूट्स की जो 391 वैकेंसी है, इसके लिए मिनिमम एज जो है 20 साल होनी चाहिए, मैक्सिमम 30 साल। और इसका भी जो क्राइटेरिया डेट रखा गया है 1/6/2022 ही रखा गया है एज लिमिट का। इसमें भी आपको रिलैक्सेशन मिलेगा as per rules to specific categories.
इसमें भी क्वालिफिकेशन की बात करें तो Graduation ही मांगा गया है यहाँ पर मिनिमम क्वालिफिकेशन। सैलरी की बात करेंगे तो पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये बेसिक सैलरी रहेगी, प्लस अलाउंसेज यहाँ पर रहेगा। लेवल सिक्स सेवेंथ सी के हिसाब से यहाँ पर ये पे स्केल रहने वाला है। ये भी काफ़ी अच्छी सैलरी है, काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और यहाँ पर अगर हम बात करें टोटल वैकेंसी की तो 460 प्लस यहाँ पर वैकेंसी हो गई है, तो काफ़ी अच्छी ये अपॉर्चुनिटी आपको मिली। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर हम बात कर रहे हैं तो दोनों पोस्ट के लिए जो है Graduation मिनिमम मांगा गया है। एज लिमिट मिनिमम 20, मैक्सिमम 30, उसमें रिलैक्सेशन भी आपको मिलने वाला है। अगर यहाँ पर हम फीस की बात करें तो ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और अनरिजर्व के लिए जो है एक हज़ार रुपये एप्लीकेशन फ़ीस है, ठीक है। और S C S T P W D candidates के लिए जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो तीन सौ रुपये रखी गई है, ठीक है। तो ये आपको जो है एप्लीकेशन शुल्क से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दी गई है। पैटर्न की बात करें, मोस्ट इंपॉर्टेंट पैटर्न, तो पहला आपका एक रिटर्न एग्ज़ाम होगा, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। तो ज़्यादा लंबा प्रोसेस इसमें नहीं है, रिटर्न एग्ज़ाम और इंटरव्यू, ठीक है। फिलहाल यही जो है नोटिफिकेशन जारी किया गया है। जैसे ही और नया अपडेट आपको मिलेगा तो चैनल के माध्यम से हम आपको बता देंगे, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात करें आवेदन करने की तो online एप्लीकेशन जो है स्टार्ट होने वाले हैं सात मई 2022 से, और लास्ट डेट जो है एप्लीकेशन की वो एक जून 2022 यहाँ पर रहेगी। लगभग 25 प्लस डेज़ यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं। और इसके अलावा रिक्रूटमेंट सेल पर आप विजिट कर सकते हैं, यानी कि इनकी official website I A R I dot R E S dot in पर आप विजिट कर सकते हैं और सारी इन्फॉर्मेशन भी आप वहां से जो है प्राप्त कर सकते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसी जो है ये टेंटेटिव है, ये इंक्रीज़ भी हो सकती है, डिक्रीज़ भी हो सकती है। फिलहाल ये छोटा सा नोटिफिकेशन जो है जारी किया गया है, तो इसी के रिगार्डिंग आपको इन्फॉर्मेशन देना था। सारा कुछ इन्फॉर्मेशन हमने जाना है। 462 के आसपास यहाँ पर वैकेंसी आई हुई है। मिनिमम क्वालिफिकेशन में Graduation मांगा गया है, 20 साल मिनिमम एज होनी चाहिए, मैक्सिमम 30 ईयर्स, फिर उसमें भी आपको रिलैक्सेशन रहेगा। फीस 1000 जो है आपकी, 1000 जो है you are, O B C और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स के लिए है, तीन सौ रुपये जो है एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए है। रिटर्न एग्ज़ाम होगा, उसके बाद आपका इंटरव्यू रहेगा। ये आपका एग्ज़ाम पैटर्न है। और सारी इन्फॉर्मेशन के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। इससे जुड़ा हुआ और कोई नया अपडेट आएगा तो आपको चैनल के माध्यम से बता दिया जाएगा। मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।